नमस्कार मैं शर्शी कीरन और आप देख रहे हैं खबर पांटी फो न्यूस इस बिलेटिन के प्रायोजेगे श्री कुर्शना प्रावेट आई टी आई जहलावार जीले की डीस्टल क्लासरूम वाली एक मात्र आई टी आई खबरों की शुरुआत हेडलाइन्स के साथ किसानों की रिनमाफी शिविर का हुआ आयोचे में 146 किसानों को दिये रिनमाफी प्रमाण पत्र बकानी शेत्र की पंचयाज करल गाउं में हुआ संप्र कि रोजी रोटी की थाती नन्नी वाली कने दिखाये कर्टा मवानी मंडी में नजारा देखने रुके देरो रागी साथ सुत्री मांग पर्च को लेकर स्टेम को सोपा गयापन पीडावा में रास्थान शिक्षक संग द्वारा की जारा ही है मांग बकान्य उपकंड अधिकारी राकेट मिडाने सरकारी कारे लाइकार किया निरक्षान तसिल कारे लाइब सामो ज्वाईक स्वास्त केंद पहुषकर मरीजों के जाने हाल चाल विधायक ने किया भूमी पूजन सिक्ष समाज के लिए बनाया जाएगा सामो जाएक भवन विधायक कोस्त है ताड़े पांस लाज की लागत से होगा निर्मार अब खबरें विस्ता से केंद्रिवर राजी सरकर गरीबों के लिए कई योजना कुछ अला कर वाही वाही लूट रही है कई गरीब बे सहारा लोगों को इसका लाप प्रभाव शाली बड़े लोगों द्वारा लेने के लिए गरीब लोगों की पास योजना पहुच ही नहीं पाती है एसी इस्तिती में गरीब बच्चे अपने परिवार का पेट पानने के लिए जान जोखी में डालकर करतब दिखा कर दो जुन की रोजी रोटी के लिए मशक्कत कर रहे हैं जबकि इनके हातों में पेन एवं कोपी होनी चाहिए वर्तमान में 36 गड़ की निवासी 6 वर्ष की कुंद्री मती वो 7 साल की रामबाई नाम की बच्ची ने भवानी मनी शहर में कई इस्थानों पर जाकर करतब दिखाया बच्ची के परिवार वालों का कहना है कि हमारी कोही नई सुनता है इसलिए मख्दूरी करने के लिए जगा जगा भटकना पड़ रहा है एक दो जून की रोजी रोटी के लिए नणी बच्ची रस्ती के सारे कई हेरत अंगेज करतब दिखा रही है यदि सरकार आर्तिक सायता करे तो बच्चों को स्कूल में दाखिला दिलवा देते एवं कौन चाहता है कि बच्चे आज इवन ही करतब दिखा कर पेट पालन करें जालवार जिले के बकानी शेत्र की पंचायत करल गाउं में मुख्य मंत्री द्वारा किसानों के पचास हजार रुपए की रिण माफिकी घोशना के बाद प्राइलेट प्रोजक्ट के तहट केंद्री सहकारी बेंक वर प्रात्मिक सहकारी भूमी विकास बेंक द्वारा लगुव सिमान किसानों को रिण माफि शीविर का आयोजन किया गया शीवर मुख्य अधिती संसदी सच्चीव नरेंद नागर ने 146 किसानों को 36.90 लाख रुपए के रिण माफि प्रमान पत्र वित्रन किये इस दोरान संसदी सच्चीव ने बताया कि मुख्य मंत्री वसुंद्रादे सिंधिया हमेशा किसानों के हितेशी रहे हैं उन्होंने पहली बार किसानों को सहकारी रेंग का 50,000 रुपए तक का करजा माफि किया है किसानों को ध्यान रखते हुए दिन में किसानों को बिल्ली दी जा रही है इस दोरान गाउं के इसकुली छात्रों ने रमसा की अंतरगत अधूरों कमरों को फूर्न करवानी की मांग की शीवीर में कई ग्रामिन अपनी जन समस्या लेकर आये जिनका मोके पर ही निस्तारण किया पिडावा में राजस्थान शिक्षक संग राश्ट्री द्वारा सा सुत्री मांग पत को लेकर प्राप्तियापी आनुरन अहवान की प्रथम चरण में उपशाका पिडावक सदस्य ने जिला अध्यक्ष गोविन सी जाला की अगवाई में उपखंड कारेलाई व प्रदर्शन कर मुख्य मंत्री शिक्ष्या मंत्री सच्चिव व प्रमुक्षासन सच्चिव के नाम SDM राकेश मिणा को घ्यापन सोपा संगठन के जीला मीडिया प्रभारी गोरव जेन ने बताया की राजस्थान शिक्षक संग राश्ट्री द्वारा सोपे गए घ्यापन में बताया की शिक्षकों की विभिने समस्याओं को लेकर प्रदेश कारिकार्नी द्वारा समय समय प्रशाशन को अवगत करवाया गया लेकिन समस्यात्न Mikpyn नहीं आने से शिक्षक हित्मे ग्यापन सोपा गया इसमें NPS हटाकर पुराणी पेंशल लागू करना छटे वेतन मान एवं 2007-2009 में युक्त शिक्षिकों की वेतन भी संगती दूर करने विभाग में पदिस्थान हेतु प्रचलित काउंसिलिंग पद्धती को युक्ती संगत बनाकर समस्तर रिकपत को 7 दिवस पुर्व दर्शाया काउंसिलिक प्रक्रिया को पारदाशी वे सुईधा जनक बनाका शिक्षिकों को टीए वे डीए योपपल का लाब देने शेश रहे पेरा टीचर, शिक्षा कर्मी, समीदा कर्मी को प्रभोधक बनाने वे प्रभोधकों को पदोनती देने की मांग की गई इस आउसर पर उप्षाका अध्यक्ष, पंकत दिक्षित, दिपक भाउसार, घंशाम पाठीदार, बालचन गुजर, लोकेश जेन, संजेज जेन, राम बाबु शर्मा, सुनिल जेन, वाहित खान, आदिती जेन, अमिज जेन, राधिश्याम पाठीदार, भवानी राम सुनिल जेन सहीत कहीं शिक्षक उपसित रहें. इंपेश का ए, विजल सेवेक ए, घंशाम पाठीदार, लोकेश जेन, जड़ना पिशार जाएक रहें. हर मेहने दू जीलंजे के बकानी कजबे में, उफखंद अधिकारी कहिंटर राकेश हुमार मेंणा नियारी का नियरक्षण किया मही उसके बाद सामुदाइक स्वास्त केंद्र पर पहुचे जहां मारीजों से हाल चाल अस्पताल की ववस्था के बारे में पूछा की यहापर कोई पेसे तो नहीं ले रहे और इलाज केसा हो रहा है मही साफ सफाई वो कुलरों का निरक्षन किया अस्पताल में होने वाली जाचों की बारे में लेव में जाकर देखी मही दवाईयों का स्टोक की पूरी जानकरी लेते हुए राजी सरकार की द्वारा दी जाने वाली योजनाओ के लाभार्तियों की लिस्ट बांगी इस दोरान CSC प्रभारी डॉक्टर मृत्युजय मंडल ने अस्पताल का निरक्षन करवाया बाद में बकानी थाने का निरक्षन करते हुए थाने के सामने बनने वाली नहीं तरसिल भवन का निर्मान का निरक्षन किया अमी दिया भवानी मंडी विधैक रामचन सुनारी वाल ने साड़े 5 लाख रुपे की लागत से बनने वाले सामुदाईक भवन का भूमी पुजन किया गुरुद्वारा प्रधान गुरु मुक्सी ने बताया कि सिक्ष समाज के लिए सामुदाईक भवन बनाने की विधैक रामचन सुनारी वाल ने गोशना की थी जिसके चलते विधैक ने विधैक को साड़े 5 लाख की लागत से गुरुद्वारा की पीछे बनाए जाने वाले सामुदाईक भवन की पुजा अचना कर भूमी पुजन किया महीं इसे बनाने की जिमेदारी पालिका को दी इस दोरान पालिका अध्यक्ष पिंकी गुजर, पुरु पालिका अध्यक्ष रामलाल गुजर, मंडल अध्यक्ष तुनिस दिक्षित, पालिका उपाध्यक्ष विनए पौरवार, वाड़ पाशर सहीत, सिक्क समाज के लोग मौजुद थे आज की बुलेटिन में बस इतना ही, फिर मुलाकात होगी, कुछ खास खबरों के साथ, तब तक के लिए देखते रहे हैं, हबर 24 न्यूस, नमस्कार इस बुलेटिन्द के प्रायुजक्ते श्रीक्रश्ना प्रायविट आईटि आई, जलावर जिले की डिजल क्लास वाली रूम वाली मात्र एक आई